ऑफ remote sensing. फिर उसने बोला सोर्सेज ऑफ एनर्जी, तो कह रहा है सोर्स ऑफ एनर्जी बेसिकली तो सन होता है। Transmission of energy from source to the surface of the earth, तो अगर हम कोई और सोर्स भी यूज कर रहे हैं, जो भी सोर्स है वो सोर्स ऑफ एनर्जी की जो एनर्जी जमीन पे आ रही है वो आपका बी पॉइंट है, propagation of energy to the surface of the earth. Third point आपका क्या है, interaction of energy with the earth surface. जमीन पे जो एनर्जी गिर रही है वो क्या है, वो अर्थ सरफेस से इंटरेक्ट कर रही है। क्या कर रही है, अर्थ सरफेस से इंटरेक्ट कर रही है। तो ये आपका थर्ड पॉइंट है, वो इंटरेक्ट करेगी, गिरेगी और फिर वो इंटरेक्ट करेगी। और जब वो इंटरेक्ट करेगी उसके बाद क्या होगा, propagation of reflected and emitted energy through the atmosphere, फिर वो वापस जाएगी, जमीन पर आके गिरेगी, फिर वो टकराएगी और फिर वो, अ, वापस, जब वो वापस चली जाएगी एक बार, तो हम क्या करेंगे कि जब वो वापस जा रही है उसके बाद उसने क्या वर्ड यूज किया है कि propagation of reflected energy through the atmosphere. उसके बाद, अ, डी में, डी पॉइंट में उसने बोला है कि प्रोपोगेशन थ्रू द एटमॉस्फेयर, वो एटमॉस्फेयर में गई। Detain-, detection of reflected and emitted energy by the sensor. अब जो पहले एनर्जी गिर रही थी, हो सकता है सन से गिर रही हो, अब उस एनर्जी के जमीन पे गिरने के बाद अब वो जब वो वापस जा रही है तो उसको सेंसर कैप्चर कर रहा है, कैप्चर करता है, और जब वो एनर्जी को वो कैप्चर करता है तो वो उसको इमेज में बना लेता है, या तो वो उसकी फोटो खींच लेता है। हाँ, conversion of energy received into photographic image, extraction of information from data product and conversion of information into map and tabular form. तो फिर जब वो पिक्चर में कन्वर्ट हो जाती है, या तो वो पिक्चर में बन जाएगी या वो डिजिटल बन जाएगी, जिस भी तरीके से बन जाएगी उसको आगे के लिए स्टोर कर लिया जाएगा यूज के लिए। तो फिर से एक बार स्टेप देखें। पहला स्टेप क्या है, सोर्स ऑफ एनर्जी है। दूसरा, जमीन पे वो गिरी। तीसरा, ऊपर उठी, सेंसर ने उसे पकड़ा। तो सबसे मतलब सोर्स ऑफ एनर्जी होना बहुत जरूरी है। और जब उसको सेंसर ने कैप्चर किया तो उसने या तो अगर वो सेंसर प्लेन पे लगा है तो वो फोटोग्राफी होगा मोस्ट प्रोबेबली, और अगर वो सेंसर अलग टाइप का, अ, मतलब कैमरे के टाइप का नहीं है तो वो आपको सोर्स ऑफ एनर्जी ज़्यादातर सारी की सारी सोर्सेज का एक ही सोर्स है, वो है सन। सन की सोर्स जब आती है उसमें से कुछ लाइट हमें दिखती है जो हमारा विजिबल स्पेक्ट्रम है, जिसको वो यहाँ समझा रहा है। अगर आपको याद हो हमने एक डी आ, हमारा फर्स्ट एंड सेकंड जो वीडियो बना उसमें हमने एक डी फॉर्म में दिखाया है सारी रेज को, यही वाले रेज के बैंड को। ये इसका बैंड है एक दो तीन चार पाँच छः, छः यहाँ पर दिख रही हैं, मगर ये छः की जगह सात हैं क्योंकि एक विजिबल लाइट वाला है सात। तो ये सात बैंड्स हैं जिसमें सैटेलाइट्स कैप्चर करती हैं। अगर आपको याद हो, अभी मैंने एक मिनट पहले एक वीडियो दिखाया था जिसमें आ, मैंने आपको बैंड्स दिखाई थी सैटेलाइट में से और उस पर रोका था वीडियो को। तो जो बैंड्स हैं वो एक बैंड क्या कैप्चर करती है, गामा रेज को, एक एक्स रेज को, एक अल्ट्रावायलेट को और इंफ्रारेड को, माइक्रोवेव को और रेडियो वेव्स को। तो ये सारी की सारी वेव्स हैं कैप्चर हो रही हैं और उनमें से जो विजिबल वे रेज हैं उस पर्टिकुलर बैंड को उसने तीन कलर में। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो हमारे सामने आ रहा है that is interaction of energy with the earth surface. Spectral signature we have already done in the last few classes. Spectral signature का मतलब क्या होता है, एक बार फिर से आप देखें, interaction of energy with the earth surface. अगर आपने पहले फिगर में देखा था तो उसमें कहा था कि सन के की रेज आई, ज़मीन पे गिरी, वो ज़मीन पे गिर के स्कैनर ने कॉपी करी। तो उसी चीज़ को वो कह रहा है कि जब स्कैनर कॉपी करता है तो स्कैनर कॉपी करने से पहले ज़मीन पे जब वो गिरती हैं रेज, तो जब भी वो रेज गिरती हैं तो वो जो रेज गिरती हैं तो वो अलग-अलग तरीके से रिफ्लेक्ट करती हैं और उनका जो गिरना है और उनका रिफ्लेक्शन, उसको हम कहते हैं स्पेक्ट्रल सिग्नेचर। क्या कहते हैं? Spectral signature. तो एक पत्ते का सिग्नेचर अलग होगा, है ना, और, और किसी और पत्ते का जो सिग्नेचर होगा वो अलग होगा। तो ये चीज़ आप ध्यान से रखिए और ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया कि there is something called spectral signature. Now we come to two types of satellites. This is a very important concept कि दो तरीके की सैटेलाइट्स होती हैं, एक हो गई सन सिंक्रोनस सैटेलाइट, एक हो गई geo stationary satellite. Sun synchronous satellite की हाइट अलग है और जियो स्टेशनरी सैटेलाइट की हाइट अलग है। अगर आप देखें तो जो सन सिंक्रोनस सैटेलाइट है वो 900 किलोमीटर तक जा रही है और जियो स्टेशनरी 36,000 किलोमीटर ऊपर है।
सन सिंक्रोनस सैटेलाइट जो है वो एक जगह पे खड़ी नहीं रहती, वो मूव करती हैं। समझ में पूरे अर्थ पे चारों तरफ चक्कर काटती हैं, राइट। वो एक जगह पे नहीं रहती, वो अर्थ पे अलग-अलग जगहों पे चक्कर काटती हैं। ये जो सैटेलाइट्स हैं अपनी जगह से मूव करती हैं। जियो स्टेशनरी सैटेलाइट है वो उसी जगह पे लगी रहती हैं। आप देखो ये सैटेलाइट जैसे अर्थ मूव करेगा ये वहीं की वहीं पर खड़ी रहेगी। अगर एक सैटेलाइट अपनी ही जगह पे रहेगी तो उससे फायदा क्या होगा? उससे ये फायदा होगा कि वो रेडियो कम्युनिकेशन में हेल्प कर पाएगी। ऑन दी अदर एंड जो सन सिंक्रोनस सैटेलाइट है जो गोल गोल घूम रही है वो पूरे वर्ल्ड की इंफॉर्मेशन को लेती रहेगी। वो आपके दुश्मन के भी, आपके दोस्त के भी, हर जगह पूरे वर्ल्ड में घूम रही है और आपको दे रही है इंफॉर्मेशन पूरे वर्ल्ड की। मगर अगर आपको अपना टीवी चलाना है तो टीवी जो है वो सन सिंक्रोनस सैटेलाइट से नहीं चलेगा, वो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट से चलेगा। Is that clear? Yes. So एक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, sun synchronous satellite and geostationary satellites, है ना। आप उसके बाद नेक्स्ट को देखते हैं। हाँ, तो जितनी भी इंफॉर्मेशन आती है सैटेलाइट के पास उसको वो एक तो digital फॉर्म में कन्वर्ट कर लेती है। अगर आपको याद हो पास में मैंने आपको बताया था कि वो अलग-अलग बैंड्स में कैप्चर करती है इंफॉर्मेशन को। अब एक सैटेलाइट अलग-अलग बैंड में कैप्चर कर रही है, इसका ये मतलब नहीं है कि वो सिर्फ तीन बैंड्स में कैप्चर करती है जो हमारे पास हैं, वो इससे ज़्यादा कैप्चर कर रही होती है। समझ में आ रहा है? तो जब वो बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन को कैप्चर कर रही होती है, उनमें से सिर्फ तीन बैंड्स को वो लेके किस में बनाती है? photographic इमेज में। इसके लिए मैंने एक आपको पीपीटी में मुझे अभी दिखाया था ना, सेवन बैंड्स वाला पीपीटी, वही वाला फिगर आपको दिखाना पड़ेगा। और if I can show that it will be very good. फिर वो जो इंफॉर्मेशन है वो सेंसर कैप्चर करता है, और जो सेंसर है वो अलग-अलग टाइप के होते हैं। कितने टाइप के हैं वो, एक है विस्क बूम और पुश बूम। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए क्योंकि we will not be going into those sensors, but हाँ सैटेलाइट की इमेज आपने देखी ली है। और उसके बाद फिर से एक सेंसर का रिजोल्यूशन होता है, एक होता है उसका स्पेशल रिजोल्यूशन। स्पेशल रिजोल्यूशन को आप सिंपल तरीके से समझिए, बहुत ही सिंपल है। अगर आप चश्मा पहनते हैं तो क्यों पहनते हैं? ताकि आपको क्लियर दिखे। सिर्फ इतना सा स्पेशल रिजोल्यूशन कि आँख उतना क्लियर देख नहीं पाती, तो उसको की क्लैरिटी को बढ़ाने के लिए हमें स्पेक्टिकल्स की ज़रूरत होती है। उसी तरीके से लेंसेज का जो यूज़ है वो जो है वो पार्ट ऑफ स्पेशल रिजोल्यूशन में आ जाएगा। If that much is understood, then you have understood the concept of spatial resolution. So whenever you look at the book, please do refer to this video and you can keep it as a liked video. Okay, so then you can, when you are reading the book, hear to what sir is saying, क्योंकि I am your teacher and I am going to check in accordance to what I understand, and according to me it is only what your eyes can see, which is through the lenses. So use of lenses is spatial resolution. This much is enough.